मैलाव की खुआईश हमेशा ही सुन्दर दिखने की होती है अगर कोई खास दिन या त्योहार हो तब तो इस मौके पर खुबसूरत दिखने के लिए वो कोई कसर नहीं छोड़ती मौका था हर्याली तीज का तीज का त्योहार लखनों के एक प्रतिश्चित होटल इंदरानगर सेक्टर 5 में मनाया गया जहां महिलाएं दुलहन की तरह सजी हुई थी और हातों में हरी हरी चूड़ी और महंदी के साथ 16 श्रिंगार में महिलाएं यहां तीज मनाती दिखी इस मौके पर महिलाएं अलग अंदाज में दिखी नवाबों की नगरी में महिलाएं बेगम के रूप में तीज मनाती दिखी हम लोग यह तीज कतिवार हर साल मनाते हैं, लेकिन इस बार हमारी कुछ डिफ्रेंट है क्योंकि हम लोग लखनओ में रहते हैं, लखनओ नवाबों का शेहर हैं, तो आज हम सारी सहेलियां आप कह सकते हैं बेगम बनी वी हैं. और आज हम सब बेगम बन कराई है दरसल हर्याली तीच के त्योहार को महिलाएं बड़ी हे धूमदाम से मनाती है हर्याली तीच के दिन हरे रंग का खास महत्व होता है इसने महिलाएं तीच के दिन हरे रंग की साड़ी और चूड़ियां पहनती है हाथों में मेहन्दी लगाती है और अपनी सखी सहेलियों के साथ जूमती नाचती गाती है लकनों में भी अर्याली तीज शामे अवध के रूप में मनाई गई जहां महिलाओं ने जमकर मौज मस्दी की साथी साथ महिलाओं ने गुरुप डांस भी किया दरसल हिंदु धर्बे तीज का विशेष मेहतु है ये पर्व भगवान शिव और माता पार्वती के मिलन की याद ने मनाया जाता है हर्याली तीज के दिन सुहागन महिलाएं अपने पती की लंबी उम्र की कामना करती है और यहां भी महिलाओं ने अपने पती की लंबी उम्र के लिए कामना की आज क्या खास है आप में? ये महिलाओं में एक जोश रहता है, महिलाएं पूरी तैयारी करती हैं कि कब तीज का तेवहार है और कब वो 16 सिंगार जैसे सद्धचकर लोगों से मिलें। लखनों से कैमरा परसुन सुमीत के साथ आशीश वर्मा प्राइम नियूज।